नमस्कार आप देखरें आज का मुद्धा मैं हूँ आपके साथ दिपाली शुरुबात करते बड़ी खबर के साथ क्योंकि प्रधान मंत्रे मोदी कैबिनेट में जो पहला फैसला है वो लिया गया है इसमें आपको पहले फैसले की अगर बात बताएं तो नैशनल डिफेंस प प्रधान मंत्री मोदी ने दूसी बार अपना कारेभार संभाला है और उसके बाद जब वो पहुझे तो सबसे पहले रोने गांभी जी की मूर्ती पर फूल चुड़ाए और उसके बाद जो पहला फैसला लिया गया है बेहदी महदपूर फैसला जिसमें 2250 से 3000 रुपए की ये स्कॉलर्शिप बढ़ाए गई जिसमें चात्पृती बढ़ाए गई है नरीद मोदी कैबनेट की बैठक में पहला फैसला है नैशनल डिफेंस पंड से बढ़ाए गई है शहीदों के बच्चों की स्कॉलर्शिप मैनेजिंग एडिटर हमाई सार जोचुकी है इस बख शीतल राजपूत शीतल एक बहुत बड़ा फैसला और पहली ही बैठक होई और पहला ही बेहद ही महदपूर फैसला बिल्कुल पहला प्रधान मंतरी ने अपना कारेभार संभाला अपसे थोड़ी देर पहले और फिर उनका एक ट्वीट आया जो पहला फैसला उनकी गवर्मेंट ने किया वो खुद लिखते हैं कि वो देश के रक्षकों को डेडिकेट करता हूँ यानि जो शहीद हैं जो देश की रक्षा करते करते अपने प्राण नेचावर कर दिये मैं अपना पहला फैसला उनको डेडिकेट करता हूँ और ये फैसला ये है कि प्रधान मंत्री की जो स्कॉलर्शिप स्कीम आती है नाशनल डिफेंस पंड के तहट उसमें हमने बदलाव जो है उनको उन पर अप्रूवल किया है हमने हम बदलाव करने के लिए हमने सेमती बनाई है और इसमें ये होगा कि जो भी सुरक्षा कर्मी तिर चाहे वो पुलिस विभाग से हो चाहे वो सेना से हो जो आतंकी या नकसली हमलों में मारे गए शहीद हुए उनके बचों के लिए जो चात्रवृती पहले जो प्रोविजन थी उसको हम बढ़ा रहे हैं लड़कों के लिए दो हजार से धाय हजार रुपे उसे किया जा रहा है और लड़कियों के लिए सवादो हजार से तीन हजार रुपे ये चात्रवृती जो है बढ़ाई जा रही है तो प्रधानमंद्री ने बड़ा इससे संदेश दिया, संकेट दिया पहले बार फैसले में कि हमारी जो सरकार का फोकस है, क्रक्स है, forces first, nation first, वो आगे भी हम बरकरार रखेंगे और जिन्होंने देश की रक्षा की, उनको ये पहला फैसला हम डेडिकेट करते हैं, आतंकी नक् अपनों को आतंक के हाथों खोया, या जिनके पिता भाई आतंक के चलते अनक्सली हमलों के चलते शहीन हुए, बिल्कुल और जिस तरीके से आप भी बता रही हैं कि और जो एक एजंडा था और जिस तरीके से बीजिपी भी लगातार इसी एजंडे पर बात करे थी, कि nation first व ऊप्रिकों के तरीकों के लिए, पुरिस कर्मियों के लिए, बार मिलेट्री फोर्स के लिए, सब के लिए एक मोराल बूस्तर है, बीजि की प्राण जो और ज्चावर करते है, वह सीमा पर डटे रहते हैं, अप्र ने हाल में भी देखा, फिर हमने देखा किस तरह शहादत ह पुलबामा में इतने सारे हमारे जवानों के और उसके बाद बाला फोर्ट स्ट्राइक करके भारत ने बदला लिया तो उसी पॉलिसी को आगे बढ़ाते हुए कि हमारे लिए फॉर्स फास्ट है नो कॉम्प्रमाइज नेशन फास्ट है देश पहले है सैनिक पहले है जो कि आज हुई और उसमें ये बड़ा फैसला लिया गया जिसकी जानकारी प्रदान मंत्री ने खुद ट्वीट करके दी और बाकी अगर बात क्याबनेट की करें तो इस तमाम बिगर्ज मंत्री जो एहम पोर्टफोलियों जिनके पास हैं वो सभी ने लगभग अपना कारेब संभाल लिया है और हम सभी जानता है कि रक्षा मंत्री के तौर पर राजनात सिंग को चुना गया है और आमित शाह सबसे बड़ी चौइस ग्रह मंत्री की नंबर टू वैसे भी प्रदान मंत्री के करीबी हैं और मोधी सरकार टू में नंबर टू की भूमिका में भी रहने स्वाले है अब जब ग्रह मंत्री देश के बन बन गए हैं और कई सारे बड़े काम और फैसले उन्हें लेने होंगे आने वाले दिनों में फिर चाहे वो कश्मीर में आतंग की बात हो नक्सलवात को खत्म करने की बात हो या एनासी को लागू करने की बात हो यह तमाम चुन जुलाय तक लागू करना है यह तो कोट का आदेश है तो यह सब फैसले जो है यह आमिट शाह को लेने होंगे और उन्हीं की देखरेक में पर काम होगा लेकिन क्या लगता है कितना मुश्किल होगा क्योंकि अगर हम जिश्यों की बात की जा रही है 35 A, 370 यह तमाम ऐसे मु लगातार मैनुफेस्टों में आते रहे हैं जब जब बीज़िपी की सरकार बने वाले होती उनका जो घोशना पत्र रहे हैं वो पिछले तीन-चार सालों से यह मुद्दा ऐसा है जो खत्म नहीं होता है मैनुफेस्टों में जरूर होता है लेकिन सरकार निकल जाती है और क्षमीर में जो पॉलिटेशन है या पॉलिटिकल पार्टी से वो लगातार निरंतर इसका विरुद करती रही है कि आप 35 A नहीं हटा सकते आप 13370 नहीं हटाएंगे और मैभूबा मुफ्ती PDP की जो नेतरी हैं वो तो यहां तक की धंकी दे चुकी है कि वही अगर आप 13370 अ का टाएंगे पे 730 कkę कश्मीर जोए वो भारत का हिस्सा नहीं रहेगा तो मितलब उनसे लोग पूछते हैं कि यह कैसे सकते कि कशमीर भारत हैं स Aprèsी और नहीं को नहीं रहेगा तो क्यों नहीं है यह मेगर नेता करें या यह कंश्मीर के में स्नीं पॉलिटेशन करें वो इस तरह का महाल वहाँ पर बनाते हैं लेकिन जमुकश्मीर में एक बड़ी राय ये भी है कि सच्मुच पूरे देश के साथ जब हम भारतियां है जमुकश्मीर भारत का अभिन अंग है तो कि ना बाकी नागरिक जो देश के हैं उनको भी हक हो अरुज़ साज की इस आटिकल की तहर भुलाई का आइस नहीं पर बड़ी में लगातार यह रहा है और इस मारें तरीके से कहा है कि अनुलिंग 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 सेक्शन थरी फारिकल थरी फाइव हमारी बड़ी प्रयोरिटीज में से एक होगी और यह सब समाम मुद्दे कश्मीर नक्सलवाद घुसपैट फिर एनार्स यह सब ग्रहम अंत्राले के अंतरगत आते हैं बेहत एहम पो आथ दियार्स कर घुराइए कि अगर अनुलिंग उन्हाद ही औरं यहां कि मुझे लकला में तो एक भी विदेशल र動画 में नहीं मिलेगा किम ढूलि आक देडालं के दारन यह भी का है कि अब देश के कोने कोने से उत्तर पश्चिम पूरब दक्षन जहां कहीं भी विदेशी घुस पैखे होंगे वह इस देश से बाहर कर दिये जाएंगे तो यह उनके अजेंडर पर है तो यह तमाम मुद्दे जो हैं यह मंत्राले के अंतरगत आते हैं और यह बड़ी जिम्मेद और मैक्सिको आइलेंड में भारती राच जूत रहें और पेज़िदा मुद्दे को सुलजाने में माहीर हैं तो अब लगता है कि जो विदेश नीती है और सुधरे की क्योंकि एक वाइल कार्ट एंट्री इसे माना जा रहा है तो यह कितना अब देश के लिए फायदे मन हो एक वाइल कार्ट एंट्री जरूर है एक नॉन पॉलिटिशन जरूर है करियर डिप्लोमाट है वो जिनको विदेश मंत्री सीधा बनाया गया है वो एक नेता नहीं है लेकिन यह बहुत ही आला चॉइस है और जो लोग डिप्लोमसी को फॉलो करते हैं डिप्लोमाटिक सर्क है क्योंकि एस चैशंकर सुष्मा स्वराज विदेश मंत्री थी तो उनकी टीम में भी थे और वो लगातार एक करियर डिप्लोमाट के तो अगर एक करियर किसी भी पॉलिटिक पॉलिटिकल चॉइस ज्यादा एक करियर डिप्लोमाट जो होगा वो खूट नीती विदेश न ल्याइब प्लान किया है अफिर भारत चीन के संदर्व में भारत और अमेरिका के संबंधों के तंदर्व में हो उसमें कंटिनुटि रहे और आगे यूँहीं बरकरार रह रहे आपको बताओं के नरेंद्र मोधी की जान पेचान इस शेंकर से पहले से है और जब वो गु धारा तक विदेश अच्छिव रहे एस जह शंकर आप यह तीन साल जो कि मोदी सरकार के पहले तीन चार साल तीन साल लगभग उस्तारान उन्हें विदेश नीटी जो थी मोधी सरकार एक की उसको एक अमली जामा पहनाने में और उसका क्या रूप रहा होनी चाहिए उसमें उनका काफी क्रूशल रोल था और हमने देखा कि अमेरिका फिर अरब कंट्रीज हो या हमारे तक्षिन एश्या में हो इन सभी ज अरब भूमिका में थे वो उसकार्य में शामल थे जिसमें यह रूप रेका तैयार की जा रहे कि खाका बनाया जा रहा था तो इससे पहले वो अमेरिका में भारत के राजदूर भी रह चुके हैं चीन में भी रह चुके हैं तो एक करियर डिप्लोमाट है जिनको भारत और हारत के बाकी दुनिया के साथ जो रिष्टे हैं जो डिप्लोमाटिक संबंध होने चाहिए उसके बारे में अच्छी जानकारी है गहरी पकड़ है और इसलिए उनका चनाव विदेश मंत्री के तौर पर बहुत सोच समझ कर किया गया है और उनके सामने भी चुनाओतियां क गहरी होगी इन मामलों में बिलकुल सही कह रहे हैं आप और अगर अब हम बात करें जो रक्षा मंत्री जो रह चुकी है निर्मला सीता रमन पचास साल बाद इस विभा का अगर जिमा दिया गया है महिला के पास जो पहले इंद्रा गांधी के पास वो इस विभा को अपने पास रखती थी और पचास साल बाद इस विभा का जिमा किसी महिला को दिया गया है अगर शीतल हम बात करें यहां निर्मला सीता रमन की इनका कड़ भी बढ़ा है दूसरी बात वित मंत्राले एक ऐसी जिमेदारी दी गई है कि जिसके साथ ही मिलते ही जिमेदारी मिलते ही उनके पास चुनौतियां भी बहुत हैं चाहे हम अब बज़ट की बात करें क्योंकि अब जुलाई के दूसरे हफते में ही बज़ट पेश होगा तो ऐसे में उनके पास तमाम चुनौती होगी बज़ट को लेकर इसके लावर जो ग्रोथ रेट है उसको लेकर भी उचाई त पूर्टफोलियो अमूमन उन्हीं को मिलता है सरकार में जो ट्रस्टेड होते हैं जो बिल्कुल इमांदार जिनकी चवी रहती है और निर्मला सितरमन की चवी एक इमांदार पॉलिटेशन की रही है फिर जाए वो कॉमर्स मिनिस्ट्री में थी या उसके बाद रक्षा मंत प्राइस करते हुए अपने आपको अदर तक जानने की कोशिश की तो वह इमांदारी से अपनी भूमिका निभाती है जो भी जिमेदारी उने दी जाती है और प्रधानमंत्री की ट्रस्टेट से पहसलारों में से एक हैं और एक बार फिर उन्होंने इतिहास ही रजा है कि प अब यह पास हुआ है लेकिन आप जिस गहराई से वह चीजों को पगड़ने की समझने की कोशिश करती है जिस इमांदारी से और इस्टी से वह काम करने की कोशिश करती है हम उमीद कर सकते हैं कि इसमें भी शीव ट्राइट गीवर बैस वह अपना बहतरीन देने की कोशिश करेंगी और ऐसा और यह सब्जेक्ट उनके लिए अंजान नहीं है क्योंकि उनकी पुरिश्ट बुमियों की बाग्राउंड उनकी पढ़ाय लिखाई कामर्स की रह चुकी है उनके पती भी एक जाने माने एकॉनमिस्ट रह चुके हैं और वो खुद एकॉरमिक्स पर चुक उनके हवाले की गई है तो वो इसमें भी उसी इमानदारी से काम करेंगी और देश को आतिक तौत पर और प्रगती शील बनाने में पुरा योगदान करेंगी वहत्तों शुक्रिया हम ऐसा जुड़ने के लिए तो शीतल राजबु जो मैनेजिंग एंडिक्टर हम ऐसा जु हमिदारी होगी चुनौतिया बहुत है लेकिन सभी जो मंत्री है उन्होंने अपने कारिभाय समाल लिया है रुक रिंग छोड़े से ब्रेक लिए फॉर नोड़ते हैं पोड़कर दिए आप तरफ अब करेको पर ना वे वेखिव यहारे चारव्यकर ने अपना कारेभार भी समाल लिया है के यहां पर परकाह жाव्यकर एक तरफ आप तस्वीरे देख रहे हैं आई भी मंत्री दूसरे तरफ आप देख रहे हैं S. जैशंकर विदेश मंत्री दोनों नहीं अपना कारेभार समाल लिया है प्रकाश जावरे को सूचना और प्रसारन मंत्री बनाए गया है इसके अलावा उन्हें परियावरन वन और जल्वायू परिवर्तन की जिम्मेदारी भी दी गई है और S. जैशंकर को विदेश मंत्राले की जिम्मेदारी दी गई है S. जैशंकर ने भी अपना पदभार ग्रहिंड कर लिया है दो तस्वीरे आपके साम Famine है एक तरफ प्रकाज जावरे का, दूसरी S. जैशंकर तो मुदीनी मंत्रियों को मंत्राले दे दिये है मंत्री भी अपने कार्यवार संब्हाल रहे हैं आप warrior दिखाते हैं आप पहली तस्वीर आप देखेरें निर्मला सीता रमन की जिन्होंने रक्षा मंत्राले का जिम्मा पहले सौपा गया था और अब वो ने वित मंत्राले दिया गया है वही दूसरे तस्वीर आप देख रहे हैं पियुश गोईल जिने रेल मंत्री दिया गया है धर्मे प्रधाब पैट्रोलियम मंत्री रमेश कोक्रियाल को HRD मिनिस्टर वही मोधी सरकार में मंत्रवाले को बटवारे को लेकर अगर बात करें मंत्रों ने अपना कारभाल सम्हालना शुरू कर दिया है अब आपको दिखाते हैं चार तस्वीरे जिन में मुख्तार अबास नख्वी जीतिन्द सिंह भी मुण्री धरन राम विला सपासवान ने अपना अपना कारभाल सम्हाल लिया है मुखतार अबास नकवी को अलपसंख्यक मामलों का मंत्री बनाए गया है जितेंदी सिंग को पहले भी की तरह इस बार भी पी-एमो मंत्री बनाए गया है जबकि वी मुली धरन को संसिदेकार और विदेश मामलों की जिम्मेदारी सौपी गयी है राम विलास पासवान को भोगता मामला और मामले में और खादे एवं नागरिग अपुरती मन्तरी बनाया गया है चार तसवीर आपके सामने हैं सभी मन्तरियों ने अपना कारेभार समाल लिया है तो मोदी सरकार टू की टीम तयार है मंत्रियों को मंत्राले को जिम्मेदारी सौप दी गई है कई मंत्रियों ने अज अपना कारेभार भी समाल लिया है आपको दिखाते हैं मोदी कैबिनेट में किन मंत्रियों को कौन कौन से मंत्राले का जिम्मा सौप आ गया है राजना स्तेंग रक्षा मंत्री अमिश्या ग्रह मंत्री नितिन गर्कडी सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री डीवीएस सदानन्द गौडा रसाइन और उर्वरक मंत्री निर्मला सीतारमन वित्ट और कॉर्पेट मामले की मंत्री रामविलास पासवान उभुगता मामले खाद एवं नागरेकापूर्थी मंत्री नरेंदर सेंग तोमर्ट गृषी किसान कल्यान ग्रामीन रिकास अंचायती राजमंत्री रविशंकर प्रसाद विधी और न्याय संचार इलेक्टोनिक्स और आईटी मंत्री हर सिम्रत कॉर बादल थाद प्रसंसकरण उद्योग मंत्री ठावर्चन कहलोर सामाजिक न्याय और अधिकारिता एस जैशंकर विदेश मंत्री प्यूष गोयल रेलवे उद्योग और वानिज्य मंत्री धर्मेद्र प्रधान पेट्रोलियम प्राकतिक गैस और इस्पात मंत्री डॉक्तर हर्शवर्दर स्वास्थ और परिवार कल्यान विज्ञान और प्रोधोगिकी मुक्तार अब्बासनक्वी अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री स्मृती रानी कपला एवं महला और वाल विकास रमेश पोख्रियाल निशंक मानव संसाधन विकास मंत्री अर्जुन मुंडा जनजाती मामलों के मंत्री पहलाद जोशी, हडन, कोईला और संसदी एकारे महेंद्रनाथ पांडे, कौशल विकास और उद्यम शील्टा ग्रणाज सिंग, पशुपालन, देरी और मत्से पालन अरविंद सावन्थ, भारी उद्योग और सार्वजनेक उपक्रम गजेंद्र सिंग, शेखावर, जल्शक्ती मंत्री प्रकाश जावडेकर, परियावरन, वन और जलवायू परवर्तन के साथ सूचना और प्रसारण मंत्री और फिलालग नहीं लिग्मिन खबरों का सलसला जारी है